आप सोच करके हमको बताईए कि धरम का काम मंदिर, मस्जित, गुरुद्वारा, चर्च में है लोग उसको बिधान सभा और पार्लियामेंट में लेकर के क्यों आते हैं इबादत, पूजा वो आपका विक्तिकत मसला है उसको लोग राजनीती में लेकर के क्यों आते हैं इसलिए आते हैं कि ये ज्यान जो है न लोग अंग्रेजों से सीखे हैं और इद्यास जान लीजिए जब 1942 में भारत छोरो अंदोलन हो रहा था तब भी कुछ अंग्रेज के जासूस थे जो उसमें सामिल नहीं हुए थे और आज 2022 में जब भारत छोरो अंदोलन हो रहा है तो अब भी कुछ अमरीका के जासूस हैं जो उसके खिलाफ में बोले चिंता की बात ये है कि गुजरात के लोगों ने एक कारिकरता को मुख मंत्री बनाया मुख मंत्री से प्रधान मंत्री बनाया अब उस महान वाव का दर्शन चुनाव तू चुनाव ही होता है चुनाव तू चुनाव ही होता है और इसका असर ये है कि शायद उनको ये लगने लगा है कि कपरे बदलने से ही देश बदलता है और कपरा बदलते बदलते आप मुखमंतरी बदलने लगाएं क्या सिपाई जी तिसरा मुखमंतरी हुआ है ना कि प्परा पदलते पदलते मुखमंतरी बदलना शुरू कर दिये हैं खूद भुपेंदर पटेल को नहीं पता था को मुखमंतरी होने वाले अब आपके मन में ये प्रश्न होना चाहिए कि आप वोट किसको दे रहे हैं अगर मोधी जी को वोट दे रहे हैं क्योंकि मैंने दे जी आगल बगल में पूरा उनका कुनवा मोधी जी कहते हैं कि हम किसके लिए चोड़ी करेंगे वही बगल में जो लोग खरा हैं उसके लिए तो बगल में जो लोग खरें हैं अगर आप उनको देखकर के वोट नहीं दे रहें मोधी जी को देखकर के वोट दे रहें हैं तो आप इसका मतलब चाहते हैं कि मोधी जी गुजरात में रहें और मोधी जी गुजरात में तभी रहेंगे न जब आप भुबेंदर पटेल साहाब को जुनावरा देंगे तो आप तै कर लीजे कि आपको चाहिए क्या अगर आपको मोधी जी नहीं चाहिए तो फिर मोधी जी से सवाल पुछिए कि हम आपको वोट दिये तो आप पहले आनंदी पटेल जी को जो है मुखमंत्री बनाए पता नहीं अगर अच्छा काम किये तो फिर उनको हटा क्यू दिये अगर बुरा काम किये तो फिर उनको राजपाल क्यू बना दिये फिर दूसरे मुखमंत्री आए रुपानी साहब अब यह बताईए को अच्छा काम किये कि बुरा काम किये अगर अच्छा काम किये तो हटा क्यू दिये अगर बुरा काम किये तो सिर्फ चिठ्षी क्य लिखवाए उनको पाटी से सस्पेंड क्यों नहीं कर दिये सिर्फ विधान सभा का ही टिकट क्यों काटा पाटी सभी बाहर कर देना चाहिए अगर भुपेंदर पटेल सहाब इतना बर्या मुखमंत्री है तो परधान मंत्री जी आप उनको अपने कार के पीछे दौरने के लि लिख देते रोग देते कार एक सीट पर बिठा लेते अरे वह भी आपकी तरह मुखमंत्री है क्या पता अगल को परधान मंत्री बन जाएंगा गुजराच को मुखमंत्री है भाई मजाक थुली है तो परधान मंत्री का कार चल रहा था मुखमंत्री जी दोर रहे थे अरे मैं होता न तो मैं अपनी बाई पर बिठा लेता उनको अब यह जो पूरी परिस्थिती है इस परिस्थिती पे हमारी नजर नहीं जाएगी क्यों क्यूंकि हमको समझा दिया गया है हमको पता दिया गया है कि हमारे जीवन में धरम के अलावे और कुछ नहीं है तो एक सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ आपड़ावाद के सभी अस्पताल में किसको ऑकसिजन सेलंडर मिला गीका वाले को की टोपी वाले को किसको मिला कोरोना जब हुआ तो एसपी साहब को भी हो गया और कॉंस्टेबल साहब को भी हो गया पटेल को भी हो गया और जो है धलित को भी हो गया ब्राह्मन को भी हो गया हिंदू को भी हो गया मुसल्मान को भी हो गया महिला को भी हो गया पुरिस को भी हो गया आजकल सहर में एक नहीं बिमारी आई है दिल्ली में खुब होता है आपके हाँ दिल्ली की भी एक पार्टी आई है उस निमारी का नाम है डेंगू और डेंगू जो है उसका मच्छत आपके पास आएगा न तो पहले आप से इंट्रोडक्शन नहीं पूछता है कि पहले आएगा और कहेगा और ज्यासुदिन भाई कैसे हो तुम मुसल्मान हो तो तुमको नहीं काते है और कनया कैसे हो तुम हिंदू हो तुमको कात लेते है ऐसा बिल्कूल भी नहीं होता है डेंगू फैलता है गंदगी से और धरम के नाम पे जो राजनीती है इसको कहते हैं सामपरदाइकता और ये है समाज की गंदगी और ये जो समाज की गंदगी है इस समाज की गंदगी ने हमारे जीवन की समस्याओं पर से हमारा ध्यान हटा दिया है और हम भी कितने कमाल के लोग हैं घर हमारा, चीवी हमारा, रिचार्ज हम कराते हैं और ब्लड प्रेसर का बिमारी भी अभी को हो रहा है उसमें हमारा मुद्दा ही नहीं है कि लोगों को रोजी रोजगार नहीं मिल रहा हर जरूरत की चीज महगी होती जा रही है पेट्रोल पंप पे जब तेल भड़ाना होता है न दिल की धरकन बढ़ जाती है अईसा लगता है कि किसी को परपोज करने के लिए जाने वाले है इतना तेज धरकन चलता है न मीटर देख करके 100 रुपे लिटर मज़दार बात यह है कि महंगाई उपर बर रही है और रुप्या नीचे गिर रहा है दोनों में कॉम्पिटिशन है तुम जितना उपर जाओगे उतना नीचे जाओगे और हमारी वित्मंत्री कह रही है कि नहीं हम नहीं गिरे हैं वो बढ़ गए है